कॉंग्रेस और इंडी गडबंधन का हिडिन एजेंडा छुपा हुगा एजेंडा है कि स्टी और ओबी सी का हक चीन कर मुस्लिमों को देना कॉंग्रेस कहती है कि देश के संसादरों पर पहला हक मुसल्मानों का है कि देश के संसादरों पर पहला हक गरीबों का है दिसंबर 2006 को नैशनल डेवलोप्मेंट काउंसिल को संभोधित करते हुए प्रधान मंत्री मनमौन सिंग ने कहा था और मैं यार दिलाना चाहता हूं कि मौन सिंग ने या बयान गलती से नहीं दिया था बल्कि जान भूच कर दिया था क्योंकि अप्रेयल 2009 में फिर से मनमौन सिंग ने मुंबई में प्रेस कांफरेंस के दौरान एक प्रश्ण के जवाब देते हुए फिर अपने बयान को सही ठैराया और कहा कि माइनौरिटीज का खास कर मुस्लिमों को प्रायर्टी मिलनी चाहिए और उनको संसाधनों पुक्रदेश के संसाधनों पर पहला हथ होना चाहिए सब्चर कमिटी की रिपोर्ट के माध्यम से घलत बयानी की गई और मुस्लमानों को हालत धलितों से भी खराब है यह कहा गया मतलब यह है कि कॉंग्रेस पहने से ही आधार बना रहे थी कि ये इनकेंट प्रकारेंट मुस्लिम को एस सी अनुसूचि जाती घोशित कर मुस्लमाने को एस सी आरक्षन की वैटता दिलायर दी जाए कॉंग्रेस की सी एस्टी और ओबी सी के अधिकारों पर डाका डालने की यह आदत बहुत पुरागी है यहां तक कि बावा साथ भीम्राव एंबेटकर ने 27 अक्तूबत 1951 को कहा था कि पिछले 20 वर्षों में पंडित नहरू ने 2000 भाशन दिये हैं लेकिन उन्हों ने एक बा जाती के कल्यार के बारे में बात नहीं की है ए इस ते आप अंदादा लगा सकते कि कॉंगर्ष पार्डिटी को हमारे लोगों के प्रकिक इतनी सहानब मोठी पंडित मेरूं हमेशा मुसलमानों के पक्ष में रहते ही मैं नहीं चाहता कि मुसल्मानों की अपेक्षा हूँ, कदा भी हम नहीं चाहते कि मुसल्मानों की अपेक्षा हूँ, लेकिन मैं ये जरूर चाहता हूँ, कि मुसल्मानों को अन्य समधाव की खीमत पर अरुचित लाग नहीं उठाना चाहें, जिन्हें अधिक सुरक्षा की आ जाना जाए और SC लिस्ट में आरक्षन दिया जाए कोई SC अगर धर्म बरलकर मुसल्मान बनता है तो उसका SC दर्जा बना रहे साथ ही OBC के 27% से 6% काट कर मुसल्मानों को आरक्षन दिया जाए कॉंग्रेस ने कोड के कानून को बदलकर AMU जामिया में लिया जैसे संस्थानों में SC ST OBC रिजर्वेशन को ख़द्म किया 1981 में कॉंग्रेस ने SC ST OBC के रिजर्वेशन को चीडने के लिए अलग AMU अमेंडमेंट एक 1981 लाकर कोड के पैसले को बदल दिया कॉंग्रेस सभी जातियों को OBC यानी सामाजिक और स्ट्रेक्शनिक रूप से पिछड़ा बता रही है कॉंग्रेस ने आंदर प्रदेश में चार वार मुस्लिम रिजर्वेशन को एविल्मेंट करने की कोशिश की सुप्रीम कोड की इंटर्वेंशन के कारब कॉंग्रेस सर जाती थी कि OBC रिजर्वेशन के अंदर मुस्लिम के लिए अलग से सबकोटा हो ने में यूपीयर टू के दौरण माइनॉर्टी एफेर्स मिनिस्ट्री ने ओबीसी कोटा के भीतर 8.4 सबकोटा का प्रसाओ रखा जिसमें मुसल्मानों के लिए 6% रिजर्वेशन शामिक था सरकार ने रिलिजर्वेशन को खत्म कर दिया था लेकिन कॉंगरेस की सरकार आते ही तमाम मुस्लिम को OBC कैटिवरी में डाल दिया करनाटक में भी OBC के अंदर कैटिवरी 2 भी बनाकर मुस्लिम जातियों को आरक्षन दे दिया गया कॉंगरेस ने अपने मैनिफेस्टों में कहा है कि देश के भहुसंखियत वाद की कोई जगह नहीं है मतलब उन्होंने SC, ST, OBC से सब नफरत है क्योंकि देश में भहुसंखियत आबादी इनी करीप लोगों की है इनी वर्गों की है ये कॉंगरेस का मैनिफेस्टों है और य आजर हर का बर्पा